जरा सोचें कि कहां, कैसे भारत फासिस्ट देश बन रहा है। क्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और उसके हिंदू संगठन भारत महान को फासिस्ट देश में कन्वर्ट करने की साजिश में सफल है? क्या नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद देश सेकुलर लोकतंत्र की बजाय फांसीवादी स्टेट बनने की तरफ बढ़ा है? सोचें कि नरेंद्र मोदी की सरकार में बोलने की आजादी क्या खत्म है? आरएसएस और उसके दक्षिणपंथी चेहरे जहर उगलते हुए देश को क्या तानाशाही की तरफ ले जा रहे हैं? अपना मानना है कि यह सब बकवास है, मगर All India Muslim Personal Law Board ने अपने अधिवेशन में ऐसा प्रस्ताव पारित कर मोदी सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। कहा है कि जब से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने हैं, अल्पसंख्यकों के खिलाफ दक्षिणपंथी ताकतों की सक्रियता बढ़ी है। मुसलमान और ईसाई अपने को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ऐसा सोचना दरअसल नरेंद्र मोदी के प्रति एलर्जी का प्रमाण है। कोई संदेह नहीं है कि भाजपा का राज है। आरएसएस और हिंदुत्ववादी ताकतें बेखौफ हुई है, लेकिन ऐसा तो लोकतंत्र में होगा। जो विचारधारा सत्ता में है, जिसे बहुसंख्यक लोगों ने छप्पर फाड़ वोट देकर जिताया है, वे अपनी सोच, अपनी बात, अपने एजेंडे में बेखौफ बनेंगे ही। मगर हां, यदि कानून से बाहर जाते हुए या नई फांसीवादी तानाशाही तंत्र बनाने जैसी कोई बात हो तो अलग बात है। तब उसके खिलाफ आवाज उठाना, आंदोलन करना वक्त की पुकार है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने ऐसा क्या देखा है जो देश को फांसीवाद की तरफ ले जा रहा है? गोमांस पर पाबंदी जैसे कानून की यदि बात है तो वह सत्तारूढ़ पार्टी के एजेंडे, बहुसंख्यक आबादी की धार्मिक भावनाओं से जुड़ा हुआ मसला है। यदि इस पर भी भाजपा सरकारें काम नहीं करेगी तो फिर क्या करेगी? सो पेच उन बातों को तलाशना है जिससे मुस्लिम बोर्ड फांसीवादी तंत्र का खटका देख रहा है। All India Muslim Personal Law Board Bharat के मुसलमानों की सोच की एक प्रतिनिधि संस्था है। उसके अधिवेशन में मोदी राज को लेकर अवाम की फीलिंग जाहिर हुई है। सवाल है कि बोर्ड का जो प्रस्ताव है वह अवाम को सरकार से दूर रखने, दूर बनाने वाला क्या नहीं है? बोर्ड को उल्टे मुख्य धारा से जुड़ने जैसे तौर तरीके क्या नहीं अपनाने चाहिए? इस पर चर्चा के लिए आज मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार विनीत नारायण है। Vineet ji, All India Muslim Personal Law Board का अधिवेशन अभी हुआ और उसमें जो प्रस्ताव पास हुआ है उसमें कहा गया है कि नरेंद्र मोदी की सरकार बनने के बाद देश फांसीवाद की तरफ बढ़ रहा है। क्या मतलब है इस बात का?
निहायत वाहियात बात है और दुखद है कि जब कभी देश में राष्ट्रीय भावना का विस्तार होता है, सांप्रदायिक ताकतें वो किसी भी वर्ग की हो, चाहे वो हिंदू समाज की हो, मुस्लिम के, वो उसको बिगाड़ने का काम करती है। जहाँ तक इस मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के इस प्रस्ताव की बात है, मैं कुछ तथ्य आपके सामने रखना चाहता हूँ। और ये तथ्य इसलिए नहीं रख रहा कि हमें आपको कोई मोदी सरकार को डिफेंड करना है, जो तथ्य है वो सामने है। पहली बात, जो भी मुस्लिम लोग जिन जिन पदों पर यूपीए सरकार ने रखे थे, चाहे राज्यपाल या किसी को हटाया नहीं गया। प्रधानमंत्री ने पहले दिन से कहा है सबका साथ सबका विकास। अल्पसंख्यक मंत्रालय का आर्थिक बजट बढ़ा दिया गया। अल्पसंख्यक मंत्रालय की जितनी योजना है सबको आधार कार्ड से जोड़ दिया ताकि गरीब मुसलमानों को उनका हक मिल सके और बिचौलिए दलाल बीच में पैसा ना खाएँ। इसके बाद जो केंद्र सरकार से राज्यों को रसद बढ़ाई गई है, जो आर्थिक अनुदान या आर्थिक मदद बढ़ाई गई है, आधे ज्यादातर राज्य गैर भाजपा शासित है, तो वहाँ पे क्या फर्क पड़ गया? कश्मीर में सरकार बनाना मुफ्ती मोहम्मद सईद के, इन सारी चीजों में कहीं, और फिर मोदी के उनके भाषण अपने। अब हाँ, ये बात हो सकती है कि घर वापसी का नारा दिया जाना, कहीं कुछ तरह के इस तरह के आयोजन, ये देखिए अति उत्साह में अगर कोई सांप्रदायिक संगठन ऐसा मैसेज दे रहे हैं कि इस सरकार में आने से वो मुसलमानों को कन्वर्ट कर देंगे, दबोच लेंगे, ये उतना ही मूर्खतापूर्ण है जितना आज तक मुस्लिम अल्पसंख्यक नेता उल्टे सीधी बयानबाजी करके अल्प बहुसंख्यकों को भड़काते आए थे। क्या इस देश में तिरंगे झंडे नहीं जलाए गए? क्या इस देश में हिंदू देवी देवताओं के अपमान नहीं किए गए?
मतलब हाँ।
क्या इस देश, और देखिए अभी भी जो दंगे हुए हैं मोदी सरकार के आने के बाद दंगे गैर भाजपा शासित राज्यों में ज्यादा हुए। तो ये सारी बातें इंडिकेट करती हैं कि ऐसा कुछ आसमान नहीं टूट पड़ा।
नहीं तो फिर नहीं तो फिर आखिर ये मुस्लिम अवाम की इसकी सोच की वजह क्या आप मानते हैं? क्या क्या लीडरशिप की का संकट है उनका, क्या है क्या?
देखिए, बिल्कुल सिंपल बात है व्यास जी, क्यों नहीं मलेशिया के, इंडोनेशिया के, सिंगापुर के, टर्की के मुसलमानों में और हिंदुओं में कोई भेद नजर आता है? एक दूसरे के संस्कारों का, एक दूसरे के उत्सवों का, एक दूसरे के धर्म उत्सवों का, सबका सम्मान करते हैं, मिलकर हिस्सा लेते हैं। इस सामंजस्य सरकार है और समाज चला करता है। आप इस तरह घृणा का भाव पैदा कर देंगे, आप अल्पसंख्यकों के मन में डर पैदा कर देंगे कि साहब बहुत खतरनाक सरकार बैठी है केंद्र में, ऐसा तो कुछ नहीं है। आप अगर आम मुसलमान से
नहीं ले, नहीं लेकिन इसमें मनोदशा क्यों आखिर भाई इतने प्रतिनिधि पूरे देश के साथ वहाँ अधिवेशन करते हैं, वो प्रस्ताव बनाते हैं, तो आखिर वो उस मनोदशा में क्या ये कोई चिंता, जैसे मान लीजिए एक ये हो सकता है कारण कि गोवध पाबंदी के ऊपर जो सरकार कानून बना रही है तमाम है, उससे मुस्लिम अपने आप को असुरक्षित महसूस करते हैं, या ईसाई उनमें उनके
अपनी इनसिक्योरिटी व्यास जी, जैसे अभी उन्होंने सूर्य नमस्कार की बात की, उन्होंने योगा की बात की कि साहब ये मुसलमान नहीं करें, मत करिए, मगर कुछ बातें ऐसी हैं जो आज वैज्ञानिक धरातल पर खरी उतर चुकी है। सूर्य नमस्कार के लाभ पर पूरे दुनिया की प्रयोगशालाओं में प्रयोग हो चुके हैं। योगा तो आज ऐसी चीज है कि रामदेव, मुझे आश्चर्य हुआ बाबा रामदेव के योगा के जब दौर था देश में कि हिंदुस्तान से ज्यादा उनके योगा के फॉलोअर पाकिस्तान में थे।
जी।
शायद केसरिया वस्त्र वाला एक गुरु ऐसा भारत में पिछले हुआ है दस साल में जिसकी फॉलोइंग पाकिस्तान में ज्यादा देखी गई। अब अगर योग से किसी का ब्लड प्रेशर ठीक हो रहा है, किसी की हार्ट डिजीज ठीक हो रही है, डायबिटीज ठीक हो रही है, तो वो हिंदूवादी कार्यक्रम कैसे हो गया?
जी।
सूर्य नमस्कार और अजान पढ़ने के जो तरीके
नहीं, लेकिन ये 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 जितने तमाम आइकॉन या जितनी ये बातें हैं सब, ये कुल मिलाकर एक समुदाय के नाते तो ये जाता है कि भाई ये हम जो जो हो रहा है ये बहुत अनहोना अजीब सा है, ये नहीं होना चाहिए।
नहीं, आप, मैं फिर आपकी बात वही लाना चाहता हूँ।
हाँ।
ये जो असुरक्षा की भावना है ये बहुसंख्यक मुसलमानों के बहुसंख्यक समाज को नहीं है, ये उस लीडरशिप को है जो मुसलमानों की ठेकेदार बन के, बार्गेनिंग करके, सरकारी ब्राह्मण बन के मजा मारती रही है। जबकि मोदी का, ये आज मैं मोदी नहीं कहूंगा, अखिलेश यादव को ले लीजिए, कई नीतीश कुमार को ले लीजिए, कई राज्यों के इन मुख्यमंत्रियों की भी अप्रोच क्या है कि चाहे हिंदू धर्म की बात हो, चाहे ईसाई की हो, चाहे बौद्ध की हो, चाहे मुसलमान की हो, समाज में एक समरसता है, एक सांस्कृतिक उत्सव का वातावरण बने, सामूहिक विकास हो पूरा। उस मामले में मुसलमानों को, अल्पसंख्यकों को डराकर, धमकाकर, इनसिक्योर बना के रखना ये निहित स्वार्थी मानसिकता है।
नहीं, और ये और ये राजनीतिक तौर पर भी कि भाई आप इतने समय तक काटे रहेंगे कि मतलब इतनी जगह सरकारें हैं, उन सरकारों में भले एमएलए हो, मंत्री हो, ये सबसे कटकर अगर समुदाय रहेगा तो न उसके काम या न उसकी चिंता होगी। ये अपने आप में बहुत खतरनाक स्थिति है।
और फिर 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 बाद में क्या बोलते हैं कि साहब नौकरियों में सिलेक्शन नहीं होता, हमारा आरक्षण।
हाँ।
जब आप मुख्य धारा में जुड़ेंगे तभी तो एक समाज में मजबूती आई।
उसमें अलग अलग जो खाके के अंदर या खांचे में बांध कर खोल में बंद करने की जो प्रवृत्ति की, अब खोल में बंद रहकर व्यवहार करो, ये
वैसे ये ठीक वैसे ही बात बात है जैसे किसी भी समाज में, चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, जातिवाद को पनपाकर, वोट बैंक को कंट्रोल करके, अपनी बार्गेनिंग पावर बढ़ाकर समाज का अहित करते हुए अपना मुनाफा देखना। इसी तरह संप्रदायवाद को बढ़ाकर मुस्लिम समाज को असुरक्षित बताकर अनावश्यक रूप से भय दिखाकर लीडरशिप ब्लैकमेलिंग करके, बार्गेनिंग करके अपने फायदा।
लेकिन इसमें बुनियादी तौर पर ये सोच, ये जो चुनौती, इसको कैसे बदला जा सकता है? क्या किस तरह डायलॉग हो, क्या हो हो क्या?
मैं वही कह रहा था। अब जैसे मैं वृंदावन में था, एक शोभा यात्रा निकल रही थी, बहुत सुंदर कीर्तन धुन बजाते हुए बैंड जा रहा था, पर उसमें लिखा था कुछ अहमद बैंड या कुछ, तो मैंने पूछा अब ब्रज में जितने भी फूलों के श्रृंगार करने वाले हैं, जितने शहनाई वादक हैं, जितने भगवान राधा कृष्ण की पोशाक बनाने वाले हैं, जितने बैंड बजाने वाले हैं, जितने भजन गायकों के साथ ता, ताल देने वाले, सारे मुसलमान हैं। और मथुरा ब्रज के मुसलमान और हिंदू हज़ारों साल से, सैकड़ों साल से जब से भी मुस्लिम इस्लाम भारत में आया है, एक सामंजस्य के साथ, आनंद के साथ उत्सव बना के रह रहे हैं। अब कोई आके कहे, एक अगर कोई आके कहे, नहीं नहीं, तुम पोशाक मत बनाओ, नहीं तुम शहनाई मत बजाओ, नहीं तुम फूल बंगले मत सजाओ, नहीं तुम बैंड मत बजाओ, समाज चलेगा कैसे?
नहीं तो अब फिर या हाँ। जी। बुनियादी सवाल ये है कि ये समुदाय के नेताओं को या लीडरशिप को कैसे इस मामले में मोटिवेट किया जा सकता है या क्या होगा इसका?
इसको तो जो मुसलमानों के पढ़े लिखे नौजवान हैं, उनको सामने आके इनका विरोध करना होगा। मैं उदाहरण दे रहा हूँ, सन 80 में हिंदू मुस्लिम दंगे हुए मुरादाबाद में, दस महीने चले। जो पीतल का निर्यात दुनिया में नंबर एक पे था, सैकड़ों करोड़ रुपया सन 80 में मुरादाबाद में आ रहा था साल का, खत्म हो गया। कारीगरों को आत्महत्या करनी पड़ी, मुसलमान कारीगरों ने तेजाब पिए, निर्याताओं ने निर्यातकों ने तेजाब पिए, आत्महत्या करी, शहर संभल गया। आज चौंतीस साल के बाद चाहे अयोध्या का किस्सा हुआ हो चाहे कोई और, मुरादाबाद में दंगे नहीं हुए। क्यों? लोगों के समझ में आ गया कि आर्थिक विकास तो सामंजस्य से और सौहार्द से बनता है।
जी जी विनीत जी, बातचीत को यहीं समाप्त करेंगे। प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।